पर आरबीआई नोटिस 29 फरवरी के बाद आप Paytm payment bank से ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप गूगल पे बिजनेस अकाउंट पे अपना बैंक अकाउंट चेंज कर सकते हैं। पहले आपको जी पे ओपन कर लेना है। जी पे ओपन करने के बाद आपको इधर जो ऑप्शन दिखाई देगा ऊपर में थ्री डॉट है, थ्री डॉट में क्लिक करना है। थ्री डॉट में क्लिक करने के बाद सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। बैंक अकाउंट पे जब आप क्लिक करेंगे इधर आपका एक बैंक अकाउंट रहेगा, दिखा रहा है। मेरा Paytm payment bank पहले था, इसके बाद मैंने इस बैंक अकाउंट को प्राइमरी कर लिए हैं जो हमारा स्टेट बैंक में है। तो आप अपना बैंक अकाउंट को चेंज करने के लिए Paytm payment bank से अलग एक बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए पहले आपको ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए इधर बहुत सारा बैंक अकाउंट दिखाई देगा आपको, जो बैंक अकाउंट अवेलेबल है। इधर आपको सर्च कर लेना है कौन सी बैंक अकाउंट आपका है Paytm payment bank छोड़ के। और Paytm payment bank छोड़ के और कुछ बैंक अकाउंट नहीं है तो आपको जरूर एक बैंक अकाउंट बनाना चाहिए, क्योंकि Paytm payment bank में आप पेमेंट नहीं ले सकते हैं ट्वेंटी नाइन फरवरी के बाद। तो मैं इधर पंजाब नेशनल बैंक सर्च कर लेता हूँ। देखिए सर्च करने के बाद इधर अपना बैंक का ब्रांच है ये चूज करने के लिए बता रहा है। बैंक का ब्रांच आपको पता है तो ठीक है, पासबुक के ऊपर लिखा रहता है। चलिए मैं बैंक का ब्रांच एंटर कर देता हूँ। देखिए मैं बैंक का जो ब्रांच का नेम है मैं इधर एंटर कर दिया हूँ। ये है बैंक का ब्रांच का नेम, ये मेरा आ चुका है। आपका बैंक का ब्रांच का नेम पता नहीं है तो आप डायरेक्टली आईएफएससी कोड एंटर करके भी कर सकते हैं। वो प्रोसेस भी मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। देखिए मैं अगेन बैंक सर्च कर लेता हूँ। इसके बाद आपको पता नहीं है, आप इधर उल्टा पलटा सा थोड़ा सा टाइप कर दीजिए तो इधर दिखाएगा एंटर आईएफएससी कोड। अपना आईएफएससी कोड एंटर करके भी आप अपना अकाउंट नंबर दे सकते हैं। तो चलिए मैं इधर क्या करूंगा, मैं अपना जो आईएफएससी कोड है मेरे को याद नहीं है, मैं ब्रांच का नाम पता है तो मैं ब्रांच का नाम दे देता हूँ। इसके बाद देखिए दोस्तों इधर अपना अकाउंट नंबर एंटर करना है, जो अकाउंट नंबर आपका है। अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद फाइंड बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। फाइंड बैंक अकाउंट पे जब आप क्लिक करेंगे कुछ टाइम बफरिंग करेगा, यानी आपका जो अकाउंट है अकाउंट को फाइंड करेगा। कुछ टाइम आपको वेट करना है। देखिए ये जो अकाउंट है जिस नाम से है ये आ चुका है, आपका नाम है तो ठीक है, नहीं तो आप इधर इस पेन के ऊपर क्लिक करके अपना अकाउंट नंबर चेंज कर सकते हैं। अभी इसके बाद आपको कॉन्फर्म अकाउंट पे क्लिक करना है। कॉन्फर्म अकाउंट पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइम ये लोडिंग लेता है। देखिए ये जो अकाउंट है अभी अंडर रिव्यू में है। कुछ टाइम के अंदर ये जो है आपका अंडर रिव्यू से हट के प्राइमरी हो जाएगा। बट एक चीज ध्यान में रखिए, इस अकाउंट में जो पैन कार्ड यूज हुआ है वही पैन कार्ड आपका गूगल पे बिजनेस अकाउंट में रहना चाहिए। एक नंबर, दो नंबर, जो नाम पैन कार्ड में हो वही नाम आपका अकाउंट में भी रहना चाहिए। नाम मिस्टेक हो जाए तो ये ऐड नहीं होगा, रिजेक्ट कर देगा। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दूसरे शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।